गाइस ये 10th क्लास बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि ये 5 नंबर में ही एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छी तरीक़ा से पूरा पूरा देख लेंगे, जिससे कि आपको बेहतरीन तरीक़ा से समझ में भी आ जाएगा और एग्जाम में भी आसानी से आप 5 नंबर उठा लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए 1 2 3 यहाँ है, ठीक है। तो फर्स्ट को क्या बोला जाता है, एल एच एस बोला जाता है, ठीक है। बीच वाले को क्या बोला जाएगा, तो एम एच एस बोला जाएगा, ठीक है। और लास्ट वाले को क्या बोला जाएगा, तो लास्ट वाले को आर एच एस बोला जाता है, ठीक है। अब सबसे पहले क्या करना है हमको, यहाँ पर एल एच एस को जब हम तोड़ेंगे तो एम एच एस हमको मिल जाना चाहिए, और एम एच एस को तोड़ेंगे तो यहाँ हमको क्या मिल जाना चाहिए, आर एच एस मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं हल लिख लेते हैं, ठीक है। और लिखेंगे क्या, यहाँ एल एच एस लिखेंगे, और इस प्रकार से हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर क्वेश्चन लिख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या किए हम, यहाँ पर एल एच एस को लिख लेंगे, वन प्लस कॉस थीटा अब बटे वन माइनस कॉस थीटा, ठीक है। अब इसको क्या करना पड़ेगा, इसको हरों का परिमेयकरण, ठीक है, हरों का परिमेयकरण, ठीक है, हरों का परिमेयकरण करने पर अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे इस प्रकार से और लिखेंगे ऐसे, रूट में ही इसको हर का परिमेयकरण करना पड़ेगा, ठीक है। लिखेंगे वन प्लस कॉस थीटा, लिखेंगे वन माइनस कॉस थीटा, यहाँ गुने लिखेंगे। अब देखिए ऊपर वाले को अंश कहा जाता है, नीचे वाले को हर कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, प्लस से ऊपर नीचे इसमें गुना करना पड़ेगा, वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या लिख लेते हैं इस प्रकार से। अब देखिए ऊपर तो दोनों सेम ही है, तो यहाँ लिख लेंगे वन प्लस कॉस थीटा और फिर यहाँ लिख लेंगे हम वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है। और बट्टे बट्टे हम क्या करेंगे यहाँ पर, देखिए बट्टे अब क्या करेंगे, यहाँ यहाँ आप समझ लेंगे कि ये दोनों जो है a minus b into a plus b, a square minus b square की ये सूत्र पर है, ठीक है। तो इसमें क्या कर लेंगे, यहाँ पर दो गो एक है तो यहाँ लिखेंगे एक का स्क्वायर माइनस प्लस क्या होगा माइनस, और यहाँ दो कॉस है तो क्या लिखेंगे कॉस थीटा का ऐसे होल स्क्वायर लिख लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमको यहाँ पर करना क्या है, इस प्रकार से ये दोनों को सेम लिख लेंगे, वन प्लस कॉस थीटा और बट्टे वन प्लस कॉस थीटा ऐसे लिखा गया, और बट्टे ये क्या होगा, एक का स्क्वायर एक और माइनस ये क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। एक स्टेप अगर और हम बढ़ते हैं तो इसको सेम ऐसे ही लिख लेंगे, लिखेंगे क्या वन प्लस कॉस थीटा और फिर लिखेंगे वन प्लस कॉस थीटा। तो यहाँ हम क्या हो जाता, यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा हो जाता है ये सूत्र, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा यहाँ पर, अब देखिए रूट के अंदर में अगर दो गो दो संख्या अगर सेम मिलेगा, जैसे देख लीजिए one plus cos theta one plus cos theta, जब दो को मिल जाएगा सेम तो एक रूट में से क्या करना पड़ेगा, तो बाहर निकाल लेंगे। और यहाँ साइन स्क्वायर थीटा का मतलब दो को साइन, तो इसमें से भी एगो बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमको यहाँ पर एम एच एस लाना था और एम एच एस हमको फाइनली आ गया, ठीक है। जब एम एच एस आ गया ना, तो अब क्या करना है हमको, एम एच एस के माध्यम से क्या निकाल लेना है, तो आर एच एस निकालना है, ठीक है। तो लिखेंगे अब एम एच एस से, ठीक है, अब एम एच एस से तो इस चीज़ को हम लिख लेते हैं वन प्लस कॉस थीटा और बट्टे क्या है, साइन थीटा। तो अब क्या लिखेंगे यहाँ पर ऐसे एक बट्टे साइन थीटा और प्लस क्या लिखेंगे यहाँ कॉस थीटा और बट्टे में साइन थीटा, ऐसे लिखा गया। अब क्या हो जाएगा यहाँ पर एक बट्टे साइन थीटा क्या होगा, तो यहाँ होगा कॉसेक थीटा और जोड़ कॉस थीटा बटे साइन थीटा क्या हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा कॉट थीटा। तो दोस्तों इस प्रकार से फाइनली हमको M H S R H S ये सभी का सभी हमको मिल गया है, जो कि हमको यहाँ पर इतना लाना था और फाइनली हमको आ गया है। तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे, देयरफॉर एल एच एस बराबर एम एच एस बराबर आर एच एस। दोस्तों आप लोग को वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास क्या कर लेंगे तो शेयर कर देंगे।